हेलो दोस्तों, मैं उमा शंकर आपको अपना channel tricky by US Gupta में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं झारखंड बोर्ड परीक्षा 2023 के आंसर की लेकर आया हूं। अर्थात वैसे विद्यार्थी जो आठवीं क्लास के एग्ज़ाम की परीक्षा दे चुके होंगे और जिन्होंने अपना आंसर नहीं मिलाया होगा, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलेंगे, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए हिंदी का आंसर की लेकर आया हूं, जो आप लोग एग्ज़ाम तेरह अप्रैल को दिए थे, उसका मैंने आठवीं क्लास का हिंदी का आंसर की लाया हूं। तो चलिए मिला लो कितना आया और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कितना आप नंबर लाए हैं, उसको बारे में हम लोग विस्तार से यहाँ पर इस वीडियो में देखते हैं, इसीलिए आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, आ, यह आपका हिंदी सब्जेक्ट है। टोटल इसमें आपको एक से लेकर पचास तक क्वेश्चन दिए हुए रहेंगे, जिसमें खंड खंड बाई खंड यहाँ पर विभाजित किया गया है। तो हम लोग सबसे पहले देखते हैं खंड क। खंड क में अपठित बोध रहेगा, अर्थात आपको जो गद्यांश दिया हुआ रहेगा उसमें आपको बिना पढ़ा हुआ गद्यांश रहेगा, जिसको आपको पढ़कर आंसर देना है। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, इस तरह से आप गद्यांश को अच्छी ढंग से पढ़ लीजिएगा और पढ़ के आप इसे, इसे आंसर देखिएगा। तो चलिए हम आपको सिर्फ आंसर यहाँ पर बताते हैं। तो यहाँ पर जो देख रहे हैं, यहाँ पर कह रहा है पहला का आंसर हो जाएगा पुस्तकें हमें देती है, क्या देती है? ज्ञान और जानकारी, जो ऑप्शन आपका अपठित गद्यांश में दिया हुआ है। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन यहाँ देखिए कह रहा है घूमने में हमें क्या मिलता है। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, मैंने ऑप्शन में मार दिया हूँ, आप उसके भी उससे भी देख सकते हैं जो बड़ा बड़ा दिखाई दे रहा है। तो इसका ऑप्शन नंबर दूसरा का दो हो जाएगा। इसके बाद इसके बाद देखते हैं भारत के पश्चिम में क्या है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए रेगिस्तान समुद्री। इसके बाद अगला क्वेश्चन कर रहा है जब हम भ्रमण करते हैं तो वहाँ किस चीज़ से परिचित परिचित होते हैं, तो इसका राइट आंसर इनमें से सभी संस्कृति, सभ्यता और विविधता के। इसके बाद आपको यहाँ पर निम्नलिखित पद्यांश काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर आपको क्वेश्चन नंबर छः से लेकर दस तक के सही प्रश्नों का उत्तर देना होगा। अर्थात यहाँ पर आपको गद्यांश पद्यांश दिया हुआ है, पद को अपनी पढ़ सकते हैं। जैसे यहाँ लिख रहा है पेड़ सहकर धूप खुद देते सभी को छाह अपनी, मदद करने को बढ़ती डालियाँ सी बाह अपनी। इस तरह से आपको दिया रहेगा, इसमें आपको बताना है। तो यहाँ देखिए कह रहा है क्वेश्चन नंबर छः कि उपयुक्त काव्यांश का उपयुक्त शीर्षक क्या है, तो यहाँ पर पेड़ के बारे में चर्चा की जा रही है, इसीलिए राइट आंसर हो जाएगा पेड़, ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद कह रहा है पेड़ धूप सहकर हमें क्या देता है, तो छां देता है, अर्थात छाया देता है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन कह रहा है, दूषित हवा को खींचकर पेड़ क्या करता है? तो विशुद्धित प्राणवायु प्रदान करता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन कह रहा है हमें ये किससे प्राण मिलता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ कह रहा है उपवन का पर्यायवाची शब्द होता है, इनमें से सभी बाग भी कहते हैं, वाटिका भी कहते हैं और वाटिका, बगीचा और बाग भी कहते हैं। देखिए यहाँ पर कह रहा है क्वेश्चन नंबर ग्यारह से बीस तक के सही विकल्पों का चयन करना है, अर्थात आपको ग्रामर से संबंधित प्रश्न पूछेंगे तो अग्नि का तद्भव क्या होता है? आग होता है। इसके बाद बारहवां क्वेश्चन का है उच्चारण का संधि विच्छेद क्या होता है? उत प्लस चारणम उच्चारण होता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन कह रहा है सम्मान, सम्मान का विलोम शब्द क्या होता है? अपमान होता है। इसके बाद कह रहा है पुत्र का पर्यायवाची शब्द बेटा होता है। इसके बाद कह रहा है अभिमान शब्द में उपसर्ग बताइए, अर्थात उपसर्ग कह रहा है तो उपसर्ग सब में सबसे पहले लगता है, तो इसमें सबसे पहले अभी लगा है, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। इसके बाद अगला क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर आई प्रत्यय से बना, तो यहाँ पर देखिए पढ़ाई, पढ़ाई पढ़ प्लस आई, पढ़ाई यहाँ पर है। सेनापति में कौन सा समास है? तो इसका तत्पुरुष समास है, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। इसके बाद टोकरी में रसीले आम रखे हैं, तो इसमें विशेषण बताना है, जो विशेषता बताता है उसको विशेषण कहते हैं, अर्थात यहाँ रसीला हो जाएगा। इसके बाद आपका मिद्दू खाली स्थान राखल के साथ कुछ अमरूद भेजवाए थे, तो इसमें कारक चिन्ह लगाना है, तो इसमें कौन सा कारक हो जाएगा? तो कर्ता ने, अर्थात मिट्टू ने राखल के साथ अमरूद भेजा। इस तरह से हाथ मलना अर्थात बहुत पछतावा होना, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है खंड ग पाठ्य पुस्तक, अर्थात इसमें पाठ्य पुस्तक से
बबुआ से बतियात रहिए। लोग जान जाएगा तो तिलको नहीं।
यहाँ जो देख रहे हैं यहाँ आपका क्वेश्चन नंबर गद्यांश दिया हुआ रहेगा, यह क्वेश्चन नंबर इक्कीस से लेकर पच्चीस तक इस गद्यांश के माध्यम से आपको क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ रहेगा, आप इसको अच्छी ढंग से पढ़ लीजिएगा। यहाँ देखिए फिर क्वेश्चन पूछ रहा है उपयुक्त गद्यांश किस पाठ से लिया गया है, तो इसका राइट आंसर यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ कह रहा है हमारी शासन व्यवस्था की नींव क्या है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा भारतीय संविधान। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ जो कह रहा है क्वेश्चन नंबर तेईस का राइट आंसर हो जाएगा जयपाल सिंह मुंडा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है चौबीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार संविधान सभा। इसके बाद अगला क्वेश्चन सपुत्र का विलोम शब्द क्या होता है? कपुत्र होता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है छोटा जादूगर कैश पैसा क्यों कमाना चाहता है, तो इसका ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा माँ की सेवा के लिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है पत्नी की लेखक की पत्नी ने तमाशा देखने के बाद छोटा जादूगर को क्या दिया, तो यह ऑप्शन नंबर तीन रुपया दिया था। इसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारे आचरण हमारे आचरण पर किसका गुप्त प्रभाव पड़ता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, विश्वपात मित्र जीवन में किसके समान होता है? औषधि के समान। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, बड़े भाई साहब कॉपी किताब के हंसियों पर कुत्तों और बिल्लियों की तस्वीर क्यों बनाते थे? दिमाग को आराम देने के लिए ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, बड़े भाई साहब छोटे भाई से हर समय पहला सवाल क्यों पूछते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, कहाँ थे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कलिंग की राजकुमारी का क्या नाम था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पद्मा, ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अमरूद का पेड़ पाठ में लेखक का मकान मुखरा किस ओर था? तो इसका आंसर हो जाएगा पश्चिम की ओर, ऑप्शन नंबर दो। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, बस की यात्रा पाठ में लेखक हर पेड़ को क्या सम, समझ रहा था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, दुश्मन। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर चंद्रा में कौन कौन सा गुण थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, यहाँ देखिए आपका क्वेश्चन नंबर छत्तीस से लेकर क्वेश्चन नंबर चालीस तक काव्यांश से संबंधित प्रश्न रहेंगे, इसीलिए आप काव्यांश को अच्छी ढंग से देख लीजिएगा। इसी से रिलेटेड आपको क्वेश्चन पूछेंगे। तो क्वेश्चन हमारा यहाँ कह रहा है, उपयुक्त काव्यांश किस से कविता से ली गई है? तो यह पथ की पहचान ऑप्शन नंबर तीन से ली गई है। अर्थात इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कवि के चलने से पूर्व किसकी पहचान करने को कहा गया है? तो पथ को। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ कह रहा है, बटोही, बटोही का क्या अर्थ है? तो बटोही का अर्थ हो जाता है यात्री हो जाता है, राही हो जाता है, पथिक हो जाता है, इसीलिए ऑप्शन नंबर इनमें से सभी हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कुछ लोग इस राह पर क्या छोड़ गए हैं? जिसका राइट आंसर हो जाएगा पद चिन्ह, ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, उपयुक्त कविता में कवि क्या संदेश देना चाहती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, राह में आगे बढ़ने की। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पुष्प की अभिलाषा शीर्षक कविता में पुष्प किसका प्रतीक हो सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वीर सैनिक का। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पुष्प किस पर इठलाने से बचना चाहता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, अपने भाग्य पर। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, राम का भरत को संदेश शीर्षक कविता में श्री राम ने किसे समझाने का प्रयास किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भरत का। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, श्री राम ने भरत को किसका पालन करने की सलाह दी है? तो उन्होंने राजधर्म, सबसे पहले राजधर्म, गुरुओं की आज्ञा, गुरुजनों की आज्ञा, इस तरह से यहाँ बड़ों की आज्ञा, अर्थात इसका आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, तुलसीदास जी के अनुसार मुखिया को कैसा होना चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मुख मुख के समान होना चाहिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, किस कविता में प्रतीक को, प्रकृति को प्रदूषित करने के लिए प्रेरित किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, बूढ़ी पृथ्वी का। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ जो देख रहे हैं, रात के सन्नाटा में नदियों क्यों होती है? प्रदूषित होती है, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, तुलसीदास द्वारा रचित राम का संदेश को संदेश कवि कविता कहाँ से ली गई है? तो रामचरितमानस से ली गई है, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ जो देख रहे हैं, डायन एक अंधविश्वास शीर्षक कविता में गांव के लोग किसी की मृत्यु होने पर किसे जिम्मेदार मानते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, डायन एक अंधविश्वास शीर्षक कविता में किस सामाजिक बुराइयों को दूर करने का आह्वान किया गया है? अंधविश्वास को दूर करने का आह्वान किया गया है। इस तरह से यहाँ पर मैंने आपको हिंदी का एट क्लास का हिंदी का पचास में पचास क्वेश्चन मैं आपको यहाँ आंसर बता दिया हूँ। अगर आप इसको मिला लिए होंगे तो अपना आंसर बताइएगा कि आपने आपका कितना सही हुआ है। आप कमेंट करना नहीं भूलेंगे। तो फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बेस्ट ऑफ लक।